नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत। मैं हूँ सिविल इंजीनियर प्रीतिश। दोस्तों 35 फीट बाय 40 फीट घर का नक्शा 1400 स्क्वायर फीट घर का नक्शा। इसका जो चौड़ाई रहेगा दोस्तों 35 फीट रहेगा, जो लंबाई रहेगा 40 फीट रहेगा। इसमें आज हम देखेंगे इसमें आपका कितना रूम रहेगा, कितना पिलर रहेगा, घर बनाने के लिए दोस्तों कितना कॉस्ट पड़ेगा। दोस्तों विशेष रूप से आप थोड़ा यहाँ पे नज़र कर लीजिए कि आपका फ्रंट की तरफ से, सामने की तरफ से रोड जा रहा है और लेफ्ट साइड की तरफ से भी दोस्तों यहाँ पे रोड जा रहा है, कॉर्नर का प्लॉट है और राइट साइड में ये पूरी तरीके से क्लोज्ड है क्योंकि ऑलरेडी घर बना हुआ है और पीछे की तरफ से भी ये पूरी तरीके से क्लोज्ड है। उसी हिसाब से यहाँ पे डिजाइन किया गया किस तरीके से वेंटिलेशन रहेगा वो भी हम डिटेल में बात करेंगे। पहले आप इसका डायरेक्शन अच्छे से नजर कर लीजिए, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो इसका जो एंट्रेंस रहेगा दोस्तों नॉर्थ की तरफ से रहेगा, उत्तर मुखी घर का नक्शा। दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप एंटर करेंगे आप लोगों को एक बड़ा सा पार्किंग मिलेगा तेरह फीट बाई चौदह फीट। आपका अगर फोर व्हीलर है तो आप आराम से यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। और इसके बगल में देखें यहाँ पे स्टेयरकेस प्रोवाइड किया गया है, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट लेके एल शेप में आप ऊपर जाएंगे। दोस्तों स्टेयरकेस यहाँ पे रखने का वजह दोस्तों ये है, आप अगर फर्स्ट फ्लोर रेंट में देना चाहते हैं तो आराम से रेंट में भी दे सकते हैं, क्योंकि जो रेंट में रहेंगे वहीं से ही बाहर की तरफ से ही ऊपर चले जाएंगे। वहाँ से आप अगर अंदर जाएंगे, देखिए लेफ्ट साइड में आप लोगों को बेडरूम मिल रहा है तेरह फीट बाई चौदह फीट छः इंच का एक बड़ा सा मास्टर बेडरूम आप इसको बोल सकते हैं। इसमें डबल बेड लगाने के अलावा आपका इंटीरियर का जो फर्नीचर वगैरह है, वार्डरोब वगैरह, ये सब आराम से दोस्तों यहाँ पे फिट हो जाएगा। और इस बेडरूम से वेंटिलेशन के लिए एक विंडो दिया गया है, क्योंकि आप विंडो यहाँ पे दे सकते हैं। फ्रंट की तरफ से रोड गया है, आराम से विंडो दे सकते हैं। बगल में देखेंगे मंदिर मिल रहा है चार फीट बाई आठ आठ फीट का और यहाँ पे भी एक विंडो दिया गया है, जिस तरफ से रोड है तो आप आराम से यहाँ पे विंडो दे सकते हैं। उसके आगे आप अगर जाएंगे, देखिए यहाँ पे बेडरूम नंबर टू मिल रहा है दस फीट सात इंच बाई ग्यारह फीट का। और इसके वेंटिलेशन के लिए देखिए यहाँ पे आप लोगों को एक ओटीएस प्रोवाइड किया गया है जो कि ओपन टू स्काई रहेगा दोस्तों, छत से ये खुला रहेगा। और यहाँ पे बेडरूम से एक विंडो यहाँ पे दिया गया है ताकि अच्छे से वेंटिलेशन हो पाएगा। और उसके बगल में देखिए यहाँ पे कॉमन टॉयलेट आप लोगों को मिला है, कॉमन लैट बाथ भी आप इसको बोल सकते हैं, चार फीट बाई छः फीट दो इंच का। और यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए एक वेंटिलेटर दिया गया है दो फीट बाई दो फीट का। तो यहाँ से आप अगर यहाँ पे आएंगे बीच के पोर्शन में देखिए हॉल और डाइनिंग मिल रहा है बारह फीट दस इंच बाई अठारह फीट दस इंच का काफ़ी बड़ा हॉल और डाइनिंग। यहाँ पे आप डाइनिंग टेबल आराम से लगा सकते हैं। हॉल और डाइनिंग में किस तरीके से वेंटिलेशन होगा आगे हम इसके बारे में बात करेंगे। पहले आप यहाँ पे देख लीजिए लेफ्ट साइड में आप लोगों को और एक बेडरूम मिला है, बेडरूम नंबर थ्री, नौ फीट एक इंच बाई बारह फीट का। और यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए एक विंडो दिया गया है क्योंकि इस तरफ से रोड जा रहा है और आप आराम से यहाँ पे विंडो दे सकते हैं ताकि रोशनी भी अच्छे से आएगा और वेंटिलेशन भी अच्छे से हो पाएगा। वहाँ से आप अगर आगे जाएंगे देखिए किचन रसोई घर मिल रहा है जो कि आपका आग्नेय कोण हो रहा है। आग्नेय कोण में किचन मिल रहा है और पूजा रूम जो है वो आपको ईशान कोण में प्रोवाइड किया है, जो कि वास्तु भी यहाँ पे पूरी तरीके से ध्यान दिया गया है। किचन का जो साइज रहेगा पाँच फीट आठ इंच बाई बारह फीट छः इंच का किचन रहेगा। और यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए एक विंडो दिया गया है क्योंकि आपका यहाँ पे रोड है तो आप आराम से विंडो दे सकते हैं। और ये वाला पार्ट जो आप देख रहे हैं ये किचन का दो फीट निकला हुआ स्लैब रहेगा, जो कि स्लैब बनाना बहुत ही जरूरी है। जो घर के महिला है उनको खाना बनाने में बहुत ही आसानी होता है।
और दोस्तों देखिए यहाँ पे भी आप लोगों को एक ओटीएस प्रोवाइड किया गया है ताकि इस यहाँ पे एक विंडो दिया गया है ताकि इस हॉल और डाइनिंग में अच्छे से दोस्तों वेंटिलेशन हो पाएगा। और इसके बगल में देखिए कॉमन टॉयलेट, कॉमन लैटबाथ भी आप इसको बोल सकते हैं, पाँच फीट आठ इंच बाई छः फीट का। इस्तेमाल करने में कुछ भी दिक्कत नहीं है क्योंकि साइज़ जो है काफ़ी बड़ा साइज़ यहाँ पे रखा गया है। और इसके भी वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक वेंटिलेटर दिया गया है जो कि ओटीएस पोर्शन में दिया गया है, अच्छे से वेंटिलेशन होगा और जो गैस वगैरह है दोस्तों वो आराम से बाहर निकल जाएगा। उसके बगल में देखिए देखिए बेडरूम नंबर फोर मिल रहा है नौ फीट एक इंच बाई दस फीट सात इंच का। और यहाँ इसका वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक विंडो दिया जाएगा जो कि ओटीएस पोर्शन में रहेगा और अच्छे से दोस्तों इस बेडरूम से वेंटिलेशन हो पाएगा और रोशनी भी दोस्तों घर के अंदर आ पाएगा। दोस्तों ये हो गया पूरा टोटल हमारा प्लान। आप लोगों को क्या क्या यहाँ पे मिल रहा है, पार्किंग मिल रहा है, आप लोगों को चार बेडरूम मिल रहा है, पूजा रूम मिल रहा है और दो कॉमन टॉयलेट, कॉमन लैटबाथ मिल रहा है, हॉल और डाइनिंग, किचन, दो ओटीएस यहाँ पे दिया गया है अच्छे से वेंटिलेशन के लिए। दोस्तों ये रहेगा पूरा टोटल हमारा प्लान। अभी दोस्तों हम इसमें देख लेते हैं कितना पिलर रहेगा और कहाँ कहाँ आप लोगों को पिलर मिलेगा। दोस्तों देखिए ये जो रेड कलर में आप देख रहे हैं बॉक्स टाइप, इसका पिलर यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। पिलर अगर यहाँ पे काउंट किया जाए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, तो कुल मिला के दोस्तों अठारह पिलर आप लोगों को यहाँ पे मिलेंगे। अठारह पिलर में दोस्तों ये घर बन के पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं कि इसका एरिया कितना हो रहा है और घर बनाने के लिए कितना कॉस्ट पड़ेगा। दोस्तों देखिए ऑलरेडी मैं यहाँ पे लिख के रखा हूँ कि इसका एरिया हो रहा है चौदह सौ स्क्वायर फीट। तो आज के डेट में इसमें घर बनाने के लिए आप लोगों को सोलह लाख से सत्रह लाख रुपया पड़ जाएगा। इसमें आपका मटेरियल कॉस्ट, लेबर कॉस्ट सबको दोस्तों मिला के सोलह लाख से सत्रह लाख रुपये में ये शानदार घर बन के तैयार हो जाएगा। जो कि घर बनाते टाइम क्या होता है कि इधर उधर का खर्चा, मिसलानियस खर्चा भी हो जाता है, उसको भी अगर हम मिलाते तो उतना ही आप लोगों को खर्चा हो जाएगा चौदह लाख से सत्रह, सॉरी सोलह लाख से सत्रह लाख रुपए में। अप टू फिनिशिंग तक, घर पूरा खत्म होने तक सोलह लाख से सत्रह लाख रुपए में ये घर बन के पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। हमारे जितने भी दोस्तों व्यूअर्स है वो हमारा नक्शा का वीडियो देखते हैं, लेकिन कमेंट में फीडबैक नहीं देते हैं कि आप लोगों को कैसा लगा। तो आप ज़रूर कमेंट करके फीडबैक दीजिए आप लोगों को कैसा लगा। और दोस्तों ये रहेगा पूरा टोटल हमारा प्लान। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आए वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे आप अगर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों नीचे आप लोगों को सब्सक्राइब दिख रहा होगा रेड कलर में, उसको प्रेस कीजिए। उसको प्रेस करने के बाद आपको bell icon को प्रेस करना है, उसके बाद आपको ऑल पे प्रेस करना है ताकि हमारा जितना भी वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा आप लोगों को तुरंत ही सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा। क्योंकि दोस्तों P M Plans and Design में आप लोगों को ऐसे ही घर का नक्शा, प्लान डिजाइन, थ्री मॉडल, घर का वॉक थ्रू, हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हर तरह का वीडियो दोस्तों आप लोगों को हमारे चैनल पे मिल जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।